हेलो दोस्तों, आज की video में हम आपके लिए spoken english के लगभग 20 वाक्य लाए हैं। तो आप लोग इसे देखेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे तो आप लोगों से बनेगा, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। लेकिन यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटा बटन को दबा लेना इसी तरह की और भी वीडियोस पाने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहला वाक्य है, बिल्कुल छोटा वाक्य है, बिल्कुल नहीं। ये एकदम कॉमन से वर्ड्स हैं, कॉमन से सेंटेंस है जो कि अक्सर बोले जाते हैं और इनकी हमें मीनिंग पता नहीं होती है, इनके हमें इंग्लिश में वर्ड पता नहीं होते हैं कि इन इनको इंग्लिश में कैसे बोलते हैं, ठीक है। तो आप आपसे अगर कोई पूछता है, फिर आपको कभी भी इंग्लिश बोलना होता है, इन छोटे छोटे वाक्यों को इंग्लिश में बोलना है, तो आप इस तरह से बोल सकते हैं, जैसे कि बिल्कुल नहीं। बिल्कुल नहीं को आप बोलेंगे ऑफ कोर्स। यहाँ पर बिल्कुल नहीं को बोलना है ऑफ कोर्स not, बिल्कुल नहीं। कुछ समय पहले वाइल एगो, वाइल एगो, कुछ समय पहले वाइल एगो। कभी कभार वंस अ वाइल, कभी कभार को बोलेंगे वंस अ वाइल, कभी कभार, ठीक है। इस तरह से और भी एग्जाम्पल हैं। थोड़ी समय में इन अ लिटिल वाइल, थोड़ी समय में इन अ लिटिल वाइल। ज़्यादा से ज़्यादा एट मोस्ट, ज़्यादा से ज़्यादा एट मोस्ट। किसने कहा who said, किसने कहा who said. अक्सर ये बोल वाक्य बोले जाते हैं कि किसने कहा तुमसे ये बात है ना, तो हम क्या कहेंगे इंग्लिश में who said. कुछ समय के लिए फॉर अ लिटिल वाइल, थोड़ी देर के लिए या फिर कुछ समय के लिए फॉर अ लिटिल वाइल। इनको मैं जैसे पढ़ता हूँ वैसे आपको ही पढ़ना है और इनको यानी कि इस video को अक्सर देखते रहना है। चार दिन में या फिर दो दिन में, तीन दिन में, जब भी आपको टाइम मिलता है तो आप इंग्लिश से जुड़ेंगे, इंग्लिश में काम करिए, इंग्लिश में सोचिए वाक्यों को, इंग्लिश में एग्जाम्पल बनाइए, ठीक है, तो आप जल्दी से सीख पाएंगे। वो कैसे, how that, वो कैसे, how that, ठीक है। और आगे हम चलते हैं। परेशान मत होना या परेशान मत हो, don't worry, ये तो अक्सर हम लोग सुन ही लेते हैं तो ये बन जाता है, बहुत ही कॉमन है। किस बारे में, अबाउट what, about what, किस बारे में। किस तरह से, इन what वे, किस तरह से, इन what वे। थोड़ी देर में, इन अ वाइल, थोड़ी देर में, इन अ वाइल। हम अक्सर बोलते हैं ना मैं थोड़ी देर में आता हूँ, तो हम क्या बोलेंगे, I will come या wait I come in a while, मैं थोड़ी देर में आता हूँ, ठीक है। फिर देर मत करो, don't be late, देर मत करो, don't be late. क्या करना है, what is the plan, what is the plan. कहाँ जाना है, where to go, where to go. कैसे कहना है, how to से, कैसे कहना है। अगर आप कहीं मंच पर जाते हैं और अपने से किसी बड़े से पूछते हैं कि मंच पर क्या बात करनी है, कैसे कहना है, तो आप क्या कहेंगे, how to say, how to say, कैसे कहना है।
फिर और वाक्य है, और कुछ नहीं, नथिंग एल्स, और कुछ नहीं। हम लोग अक्सर बोल देते हैं हिंदी में और कुछ नहीं, बस ऐसे ही। तो हम क्या कहेंगे इंग्लिश में? नथिंग एल्स। कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम। बेशक, अनडाउटेड, बेशक, अनडाउटेड। भरोसे, भरोसा रखो, कीप ट्रस्ट, भरोसा रखो, कीप ट्रस्ट। फिर मिलेंगे, सी यू, फिर मिलेंगे, सी यू। मैं कहता हूँ, आई से, मैं कहता हूँ, आई से। मैं कहा था या मैंने कहा था, मैंने कहा था, I said, मैंने कहा था, I said, ठीक है। कितने बजे, what time, कितने बजे, what time. ध्यान से देखो, लुक केयरफुली, ध्यान से देखो, लुक केयरफुली। सीधे होकर बैठो, सिट स्ट्रेट, सीधे होकर बैठो, सिट स्ट्रेट। हम अक्सर बच्चों को कहते हैं, जो बच्चे थोड़ा सा लचक जाते हैं तो उनको अक्सर हम बोल देते हैं कि सीधे बैठो या फिर शांत बैठो, तो सीधे होकर बैठो, सिट स्ट्रेट। मुझे बताओ, टेल मी, मुझे बताओ, टेल मी। मेरे पीछे आओ, फॉलो मी, मेरे पीछे आओ, फॉलो मी। जब भी हमें ये बोलना हो कि मेरे पीछे आओ तो हम ये नहीं बोलेंगे कि कम, कम बिफोर मी या कम आफ्टर मी, है ना। हम क्या बोलेंगे, फॉलो मी, मेरा पीछा करो या मेरे पीछे आओ। काफ़ी है, इनफ, it it's enough, हम बोल देते हैं अक्सर इनफ या it's enough, काफ़ी है। मज़े करो, एंजॉय, मज़े करो, एंजॉय। मुझे जाने दो को हम इंग्लिश में बोलेंगे let me गो या let me गो भी हम बोल सकते हैं, let me go, let me go, let me go या फिर let me गो। मेरे साथ आओ, कम विद मी, मेरे साथ आओ, कम विद मी। सच है, this is the truth, सच है, this is the truth. फिर और आगे हम चलते हैं। मैं जा रहा हूँ, I am going, मैं जा रहा हूँ, I am going. काफ़ी नहीं है, not enough, काफ़ी नहीं है, पर्याप्त नहीं है, not enough. जाहिर सी बात है, ऑब्वियसली, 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 क्या बोलते हैं हम इसको, ऑब्वियसली, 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 जाहिर सी बात है, नॉर्मल सी बात है, है ना, सामान्य सी बात है, ऑब्वियसली। मुझे पता है, I know. उसे बोलने दो, let him speak, उसे बोलने दो, let him speak. दोबारा नहीं, not again, दोबारा नहीं, not again. मुझे जाना पड़ेगा, I have to go, मुझे जाना पड़ेगा, I have to go, मुझे जाना पड़ेगा, I have to go. आराम से, टेक it easy, आराम से, टेक it easy, है ना। अगर कोई कोई आता है जल्दी जल्दी बताता है तो हम लोग अक्सर बोल देते हैं कि आराम से बोलो, कोई जल्दबाजी नहीं है, तो टेक it easy इंग्लिश में क्या बोलेंगे, आराम से, take it easy, take it easy. लगे रहो, स्टे ऑन, लगे रहो, स्टे ऑन, लगे रहो, स्टे ऑन।
इसे खुद से करो, do it yourself, do it yourself. हाँ ऐसा ही, हाँ ऐसा ही, यस इट इज़, हाँ ऐसा ही, यस इट इज़। इसी तरह सिमिलरली या लाइकवाइज, इसको बोलते हैं सिमिलरली, ये सिमिलरली है और ये लाइकवाइज है, दोनों का मतलब होता है इसी तरह से सिमिलरली या लाइकवाइज। घबराओ मत, डोंट पैनिक, घबराओ मत, डोंट पैनिक। पैनिक का मतलब होता है घबराना या हल हड़बड़ी मचाना, है ना, घबराहट के मारे, तो डोंट पैनिक। गिर जाओगे, यू विल फॉल, गिर जाओगे। हम अक्सर बोल देते हैं बच्चों को या किसी को भी गिर जाओगे, आराम से चलो, तो you will fall, you will fall भी बोल सकते हैं हम, यू विल फॉल, है ना। और इसे करो, डू इट, इसे करो, डू इट। फिर फॉरगेट इट, भूल जाओ। अगर कोई लड़ाई झगड़ा हो गया, किसी के प्रति गुस्सा है मन में, तो हम अक्सर बोल देते हैं कि भूल जाओ, जाने दो, तो फॉरगेट इट, क्या बोलते हैं हम, फॉरगेट इट या फॉरगेट इट। ध्यान रखना, टेक केयर। क्यों नहीं, वाई नॉट, क्यों नहीं। बहुत हुआ, अ लॉट हैपेंड, बहुत हुआ, इट्स वेरी मच, या फिर हम ये बोल सकते हैं a lot happened, a lot happened. वह कैसी है, हाउ इज़ शी, वह कैसी है, हाउ इज़ शी। जल्दी करो, हरी अप, जल्दी करो, हरी अप। यह कैसा है, हाउ इज़ इट, यह कैसा है, हाउ इज़ इट. सच में, रियली, सच में, रियली। दूसरा ले लो, टेक अनदर, दूसरा ले लो। हम अक्सर बोल देते हैं ये दूसरी ले लो या दूसरा ले लो, है ना, कोई चीज़ जो जो कि हमें लेनी होती है तो दूसरा ले लो, हम अक्सर बोल देते हैं टेक अनदर, दूसरा ले लो, ठीक है। फिर इसके बाद इतने ही वाक्य हैं और हम एक और वीडियो बनाएंगे, एक और वीडियो में हम लोग और वाक्य लेकर आएंगे इसी तरह से। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। और इस चैनल में आपको डेली एक वीडियो spoken english की मिलती है और उस वीडियो में आपको लगभग 20 से 30 वाक्य कवर किए जाते हैं। सो मिलते हैं अगली वीडियो में।